प्रेंड संतोस की चन में फिर से एक बार आपका स्वागत हूँ तो देखें आज बनाएंगे आउले का तेल तो यह अच्छे से गुठिया निकाल लिया मैंने और अच्छे से काट लिया आप देख सकते हो इसी साफ से काटना है पूरा आउला इसी साफ से गुठिया लग कर तो शुरू करते हैं तेल बनाना यह लोय की कडाई लिए इसमें बनाएंगे तेल सर्चु का ओएल डालेंगे इसमें देखे तेल डाल दिया हमने इसको करेंगे करा तो देखे पांस मिनटी तेल को गरम किया इसमें डालेंगे आउले अब इसको अच्छे से मिला देंगे इसको अच्छे से ही ला देंगे तो आप फ्रेंड्स इस चीज का द्यान रखें लोगे की कडाई में बनाना आया हमारे को तो इसी साथ से अब इसको चलाएंगे जब तक आओले काले हो जाएंगे जब तक पकाएंगे इसको अब अरंडी का तेल एड़ करेंगे तो ये गया इसमें अरंडी का तेल यह 100 ग्राम अरंडी का तेल डाला है हमने अब गयस को कर देंगे बंद हिला के और इसका ठंडा होने तक इंतिजार करेंगे कोईल ठंडा हो गया इसको डालेंगे जार में छानेंगे छनी से इसी हिसाब से छान लेंगे छनी से यह मैंने काच का बोर लिया है डबा यही ओल आसानी से छन रहा है छनी से तो देखिए टेल तो हमने निकाल लिया काच के बोल में और इसको अलग कर दिया यह छिलके बचे हैं ओल सारा निकाल लिया अब इसमें वीटामिन दो कैपसूल डालेंगे वीटामिन एका हमारे को डालने दो कैपसूल यह तेल के हम बालों के जड़ों को मजबूत करता है सारे बाल जड़ना बंद हो जाएंगे यह तेल अगर आप बालों में लगाओगे तो और काले भी हो जाएंगे तो यह डाल दिया हमने दो कैपसूल बीटामिने का तो तेल हमारा बनके तयार है जो कैपसित के हमेगे लगे नगज कलेक। मड़ती घंट पालों में धर जगे तो रल Means के यह अपकी तो वादा़का जाम्ट容